हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे पूर्व सैनिकों और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए दोस्तों तीन से चार इम्पोर्टेंट अपडेट, जहां पे दोस्तों जो जो Commutation का जो पैसा है, अब काफ़ी ज़्यादा जो है इसके ऊपर डिस्कशन चल रहा है कि जब से High Court का, माननीय High Court का जो एक फैसला आया है, जहाँ पे ये माना गया है कि अभी के टाइम पे जो रिकवरी का प्रोसेस है वो पंद्रह साल है, और जो आर्ग्यूमेंट दिया गया है उस आर्ग्यूमेंट में ये कहा गया है कि जो आपका रिकवरी है वो आज के जो करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसके हिसाब से जो है सात से आठ परसेंट के हिसाब से आपका इलेवन पॉइंट फाइव ईयर्स में ही कंप्लीट हो जाता है। तो उस केस में दोस्तों जो ये तीन साढ़े तीन साल जो एक्स्ट्रा जो आपसे पैसे काटे जा रहे हैं वो उसके ऊपर स्टे लगा दी गई है कि अभी फर्दर उसकी रिकवरी ना हो। लेकिन इसके ऊपर दोस्तों बहुत सारे जो पेंशनर्स हैं अब उनके क्वेश्चंस आ रहे हैं, डेली आ रहे हैं उसमें भी कि जिनका तो जो है अभी <clears throat> नहीं कटा है तो उनको तो इंटरिम रिलीफ मिल गया, क्योंकि अभी सभी को ये है कि जिन लोगों का ऑलरेडी एक्स्ट्रा पैसा जा चुका है अगर कैलकुलेशन करें तो दोस्तों उन लोगों का क्या होगा, क्या उन लोगों के पैसे वापस होंगे। कई जगह पे ये भी हो गया है कि भाई कई लोगों ने या कई जो है न्यूज़ में भी ये दिखाया जा रहा है कि चैनल्स में दिखाया जा रहा है कि वो पैसे वापस होंगे, लेकिन दोस्तों अभी तक जो High Court है, माननीय High Court है, उसका उनका कोई भी ऐसा आदेश नहीं आया है। ये एक एंट्रीम आदेश है जहाँ पे वो कह रहे हैं कि जो अभी जो फर्दर प्रोसेस है, जो रिकवरी का जो फर्दर प्रोसेस है, उस पे जो है स्टे लगा दिया गया है, यानी कि अब आने वाले टाइम में अभी आपका जो है रिकवरी प्रोसेस बंद रहेगा। और इसके बाद से जब दोस्तों फाइनल जजमेंट आता है तब ये क्लैरिटी होगी, और उस टाइम पे ये क्लैरिटी होगी कि जिन लोगों का ऑलरेडी कट चुका है एक्स्ट्रा क्या उनके वापस मिल रहे हैं, और जिन लोगों का नहीं कट रहा है या जिन लोगों का कुछ एक्स्ट्रा कटा है अभी भी कटा है उनको कितना वापस मिलना है, वापस मिलना भी है कि नहीं मिलना है, ये सारे के सारे दोस्तों अभी तक क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि अभी फाइनल जजमेंट नहीं आया है। अभी सिर्फ और सिर्फ स्टे इसलिए मिला है क्योंकि जो आर्ग्यूमेंट है कि जो Commutation का जो पैसा है वो उसकी रिकवरी टाइम से पहले हो जा रही है, जो करंट ऑफ इंटरेस्ट है, जो कैलकुलेशन है, तो उसको फ़िलहाल अभी स्टे लगा दिया गया है कि अभी जो है <clears throat> फर्दर जो रिकवरी ना हो जिन जिनका हो चुका है already, but full and final order के भी वेट की जा रही है और उसके बाद से सबकी क्लैरिटी होगी। दोस्तों जहाँ पे भी अभी ये बात चल रही है कि जो है पैसा वापस मिलेगा या जिनकी एक्स्ट्रा रिकवरी होगी उनको जो है कुछ रिलीफ मिलेगा, अभी तक जो एग्जैक्ट ऑर्डर माननीय High Court की तरफ से ऐसा कोई भी ऑर्डर नहीं है। अगर कोई कह रहा है तो अपने मन से कह रहा है, बट अभी सिर्फ और सिर्फ स्टे मिला है और उसकी वजह से आपको जो है जो फर्दर आपका जो है रिकवरी प्रोसेस है वो रुका है। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, जहाँ पे जो पूर्व सैनिक हैं उनके लिए जो है इनकम TAX की जो है माफ़ है, और ये भी हम बात कर रहे हैं सभी पूर्व सैनिकों के लिए नहीं, किन पूर्व सैनिकों के लिए है, उसके लिए दोस्तों PCDA circular 210 नंबर है, उसमें पूरी की पूरी क्लैरिटी है और उसमें क्लियर कट बताया गया है कि जो इनकम TAX है वो किन के लिए माफ़ है। तो मैं बात करता हूँ अभी जो सर्कुलर में लिखा है, द नोटिफिकेशन नंबर डेटेड, और ये दोस्तों आज का नहीं 1922 से है, तो मतलब ये काफ़ी टाइम से है, provides income tax exemption to all members of arm forces. उन सभी आर्म फोर्सेस के जो मेंबर्स हैं उनको जो है इनकम TAX की छूट मिलती है। Who have been invalidate for naval military और air force service on account of bodily disability attribute to, जिनको कि इनवैलिड कर दिया गया था और on account of bodily disability हो गया और एग्रीवेटेड बाय सच सर्विस, या सर्विस की वजह से जो भी आपको इनवैलिड किया जा रहा है उन लोगों को जो है जो भी उनको पेंशन मिलती है उस पर इनकम TAX नहीं होनी चाहिए। The income tax exemption under above class would be available to all armed forces personnels irrespective of rank. <clears throat> तो चाहे कोई भी रैंक हो, अगर इस कंडीशन में आते हैं तो उनको इसका बेनिफिट मिलेगा। Who have been invalidated for such service on account of bodily disability attribute और एग्री, या तो बॉडीली डिसेबिलिटी होती है या सर्विस की वजह से जो है ये चीज़ हो रही है। इसके अलावा दोस्तों tax exemption will be available only to the arm force personnels who have been invalidated from service on account of bodily disability और aggravated by such service and not personal who have been retired on superannuation और अदरवाइज। जो लोग नॉर्मल रिटायर हुए हैं या प्री मैच्योर रिटायर हुए हैं उनके लिए नहीं है, ये सिर्फ उनके लिए है जो कि इनवैलिड हुआ है और उसके बाद से दोस्तों जो है बॉडीली जो डिसेबिलिटी हो गया या सर्विस के कारण ऐसा हुआ है, उन सब के लिए दोस्तों इनकम TAX माफ़ है। नॉर्मल पेंशनर जो कि रिटायर्ड होते हैं, सुपरनेशन की वजह से भी होते हैं, उनके लिए माफ़ नहीं है। तो दोस्तों एक बड़ी खबर है और ऑलरेडी जो है <clears throat> जब ये नियम बना था तो उसी टाइम पे कर दिया गया था कि जो डिसेबिलिटी वाला क्लॉज है उसमें बताया गया था कि उनको जो है इनकम TAX देने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ साथ दोस्तों आज जो है स्पर्श की पेंशन पेमेंट डे है और आज जो है बहुत सारे पेंशनर्स के खाते में जो है पेंशन क्रेडिट होना शुरू हो गया है। दोस्तों अगर अभी आपके खाते में नहीं हुआ तो आप ज़रूर जो है शाम तक आ जाएगा उसमें, और अगर आपके खाते में आना शुरू हो गया तो आप दोस्तों मैसेज कमेंट करके बताएँ, जिससे कि बाकी लोगों के लिए भी ठीक रहता है। सेल पेंशन डे के दिन जो है बाकी लोगों को भी पता चल जाता है कि जो है स्पर्श से जो है पेंशन क्रेडिट होना शुरू हो गई है और उस हिसाब से दोस्तों वो अकाउंट भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि कई बार जो है मैसेज नहीं आता तो आप डायरेक्टली अपना अकाउंट भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए।
दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.